मुख्यमंत्री हेमन सोरेन ने सोमुवार को जार्खन के 827 माधिमिक शिक्षकों के बीच नियुक्ति पत्र का वित्रन किया राची के मुराबादी मैदान इस्थित रामदयाल मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में आयोजित कारिक्रम में हाई स्कूल सिक्षक नियुक्ति परिक्षा में सफल इन अभ्यर्थियों के बीच नियुक्ति पत्र बाटा गया इस मौके पर मंत्री आलमगीर आलम, सत्यानन भोक्ता, सांसद महुआ माजी, विभागे सच्यू के रविक कुमार, सीएम के सच्यू विनेच चौबे, निदेशक स्कूली सिक्षा सहित कई उपस्थित थे इसलिए सरकार जो कहती है वो निश्चित रूप से करती भी हम ये नहीं कहेंगे कि महच चंद बरसों में हम राज की सारी समस्याओं का समधान कर लिये लेकिन ये जरूर कहेंगे कि वर्तमान सरकार से इस राज की जनता की आस और उम्मीदें बहुत बढ़ी आज आप लोगों ने को मालूम होगा कि हम लोगों ने सहायक अभी अन्ताओं की भी निउक्ति की लिपिक सेवा वर्गों के निमनी वर्गे लिपिक का भी निउक्ति किया को डेंटल डॉक्टरस का भी निउक्ति किया पंचायत सतियों में भी निउक्तिय की राजश विभाग में भी हम लोगों ने नियुक्तियां की वित विभाग में भी कई नियुक्तियां हुई सिक्षा विभाग में भी पहले कई नियुक्तियां हुई लगबग साड़े तीन हजार सिक्षकों की बहाली पहले ही हो चुकी है गिरी विभाग में भी नियुक्तिया हैं हम लोगोंने की सौस अभी अधिक लोगों की सौस विभाग में भी हम लोगोंने डॉक्टरों के नियुक्ति की लगबग पांच सो के लगबग डॉक्टरों के नियुक्ति की वहीं जानवरों के डॉक्टर कभी हम लोगों ने न्युक्ति किया जो लगबख 50 की संख्या थी 50 ने 30 की संख्या 32 की संख्या पत्थ निर्मान विभाग में इंजिनियरों की बहाल वी नर्सेस की बहाली हम लोगों ने की आयूस चिकितसकों की बहाली हम लोगों ने की कई ऐसे सारे विभाग हैं जहां हम आज कह सकते हैं और ये सारी नियुक्तिया ये सारी नियुक्तिया हम लोगों ने एक साल में किया है और धाई साल तो हम लोग कोरोना में ही उथल पुथल हुए थे इसके अलावा हम लोगों ने रुजगार मेला लगा कर गैर सरकारी संस्थानों में तो लगबग 33-34 हजार बच्चों को हम लोगों ने नियुक्ती पत्र दिया अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले